यदि आप वृष राशि के हैं तो सच मायने में देखा जाए तो आपसे बड़ा भाग्यशाली कोई भी राशि नहीं, क्योंकि जिसके स्वयं मालिक शुक्र हों, जो कि धन संपदा और वैभव को देने वाले हों, तो उसे भला क्या सोचना है। जिसके राशि में चंद्र आकर ऊंच के हो जाते हैं, चंद्र जो कि भगवान शिव के माथे पर सुशोभित होते हैं, उनको शीतलता प्रदान करते हैं, तो भला आपको वो शीतलता क्यों नहीं प्रदान करेंगे। तो जिसके चंद्र अच्छे हैं, जिसके शुक्र अच्छे हैं, तो निश्चित ही उस व्यक्ति के चेहरे से एक लावण्य टपकेगा, लोग उसके तरफ खींचे चले जाएंगे, उस व्यक्ति का सर्किल बड़ा होगा, यानी समाज में आपको एक श्रद्धा की दृष्टि से देखा जाएगा। और इतना ही नहीं, जिस व्यक्ति के चंद्र अच्छे होते हैं उसके बृहस्पति भी स्वाभाविक रूप से अच्छे हो जाते हैं, क्योंकि चंद्र को अगर आपके घर में आकर शांति मिलती है, आपकी राशि में अगर वो उच्चत्व की प्राप्ति करते हैं, तो बृहस्पति को भी कहीं ना कहीं चंद्र की राशि में ही जाकर उच्चत्व की प्राप्ति होती है। कर्क राशि में बृहस्पति ऊंच हो जाते हैं। तो शुक्र तो आपके अपने स्वामी हैं ही, साथ साथ चंद्र भी आपके प्रिय हो गए और बृहस्पति भी आपके प्रिय हो गए। इसके अलावा यदि हम नज़र उठाते हैं शनि के तरफ, तो शनि भी कहीं ना कहीं आपके राशि स्वामी के अति मित्र हैं, क्योंकि दो ऐसे भावों को लेकर बैठे हुए हैं जो एक भाग्य से संबंध रखता है और दूसरा कर्म से। तो जिस व्यक्ति के शुक्र अच्छे हों, चंद्र अच्छे हों, बृहस्पति अच्छे हों और साथ साथ शनि भी अच्छे हों, तो बाकी बच ही कितने जाते हैं ग्रह। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मित्रों, आपसे बड़ा कोई भाग्यशाली नहीं है। आपको किसी भी आंधी तूफान से डरने की जरूरत नहीं है। ठीक है, शनि वक्री हो रहे हैं, इनकी शक्ति एक आंधी तूफान की तरह बढ़ेगी, बहुत लोगों में ये बहुत सी परिवर्तन लाएंगे, लेकिन ये आपका जहां तक हो सके भला ही करेंगे। हालांकि इनका प्रभाव अभी से भी परिलक्षित होने लगा है, जैसा कि आप गुजरात में देख रहे हैं। तो ये शनि 17 जून 2023 को मार्गी से वक्री हो रहे हैं। किस तरह का फल करेंगे खास करके आपके राशि के ऊपर, आइए इसे हम बारीकी से समझते हैं। इनका वक्री काल 140 दिनों के लिए रहेगा। ये फिर 4 नवंबर 2023 को डायरेक्ट मोशन में आएंगे, मार्गी हो जाएंगे। तो ये वक्री क्या होता है? वक्री का मतलब ही होता है कि एक ग्रह अगर अपनी सीधी मार्ग में जा रहा है तो उसे अब रिवर्स बैक होना है, उसे लौटना है, पीछे की तरफ आना है। तो इनका रुख अब अपने पिछले भाव के तरफ हो जाएगा। अगर ये आपके दसम भाव में हैं तो ये आपके अब नवम भाव के तरफ रुख कर रहे हैं। और सौभाग्य की बात है कि इनकी जो पिछली राशि है इन्हीं की राशि है, मकर राशि है। तो ये मकर राशि का भी कहीं ना कहीं फल देंगे। और उससे भी बड़ी सौभाग्य की बात है कि यह मकर राशि आपके भाग्य भाव में पड़ रही है। तो जो भी आपका भाग्य पेंडिंग पड़ा हुआ था, बहुत सा काम होते होते रुक गया था, आपने सोच लिया था, आपने समझौता कर लिया था कि अब इससे कुछ आगे होने वाला नहीं है, तो वह काम अब आपका होगा। निश्चित ही उस फल की आपको प्राप्ति होगी जिस काम से आप निराश हो चुके थे।
तो कुछ इस तरह का बहुत ही तीव्र गति से शनि आपको ये फल करेंगे। भाग्य आपके दरवाजे तक आएगी, भाग्य आपके चौखट तक आएगी, बस आपको हाथ बढ़ाकर ले लेना है। तो मित्रों, ये शनि आपके भाग्य के बंद दरवाजे खोलने जा रहे हैं, निश्चित ही आपको बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। तो ये 140 दिन आपका अति शुभ रहने वाला है, भाग्य की दृष्टि से, धर्म की दृष्टि से। और यहाँ तक कि यदि आपके पिता का भी स्वास्थ्य गड़बड़ चल रहा हो तो उसमें भी आपको सुधार देखने को मिलेगा। भाग्य आपका सुधरेगा, धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी। आप ऐसा नहीं कि अब ये दसम भाव का फल नहीं करेंगे, दसम भाव का भी फल करेंगे। दसम भाव आपके कैरियर का भाव है। जो कर्म आपके पेंडिंग थे उस कर्म को होने की पूरी पूरी संभावना है। यदि कोई प्रमोशन रुका हुआ था, आपका कोई ज्वाइनिंग रुका हुआ था, कैरियर एक सही दिशा में आपका नहीं जा रहा था, तो उन सारी चीज़ों की आपको प्राप्ति होगी। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं अवश्य आपको बता दूं, प्राप्ति तो होगी, कैरियर सुधरेगा आपका, लेकिन अब आपके ऊपर ओवरलोड होने वाला है। चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में हो, जॉब करते हो या व्यवसाय करते हो, निश्चित ही आपके ऊपर काम का दबाव बढ़ेगा। वैसे राशि भी आपकी वृष है। वृष का राशि का मतलब ही होता है अत्यधिक काम करना, जरूरत से ज़्यादा काम करना। हाँ, लेकिन उस काम का कहीं ना कहीं आपको पारितोषिक भी मिलने वाला है। मैं ये नहीं कहता कि आपके ऊपर धन बरस जाएगा, पैसा बरस जाएगा, लेकिन इतना जरूर कहूँगा कि आपको इसका जबरदस्त रूप से पारितोषिक मिलेगा। और वह पारितोषिक क्या होगा मैं ये नहीं जानता, लेकिन आपको मिलेगा जरूर। हाँ, अब ये नहीं कि आपके राशि के साथ सब कुछ अच्छा अच्छा ही होगा, कुछ तो ऐसा होगा जो आपको थोड़ा सा तकलीफ पहुंचा सकता है, तो वो काम करेंगी शनि की दृष्टियां। शनि की एक दृष्टि आपके द्वादश भाव पर जा रही है। द्वादश भाव खर्च का भाव बोला जाता है। ये कोई जरूरी नहीं कि आपका अर्थ ही खर्च हो, आपका मानसिक खर्च भी हो सकता है, आपका शारीरिक खर्च भी हो सकता है। तो शारीरिक और मानसिक खर्च तो स्पष्ट रूप से दिख रहा है, क्योंकि दसम भाव जब एक्टिव होगा तो आपके ऊपर काम का ओवरलोड बढ़ेगा, और काम का ओवरलोड बढ़ेगा तो निश्चित है कि आपका शारीरिक खर्च होगा। अगर कोई मानसिक काम करते हैं तो आपका मानसिक व्यय होगा। लेकिन इसके अलावा आपका आर्थिक खर्च भी हो सकता है, लेकिन वह आर्थिक खर्च आपका व्यर्थ जाने वाला नहीं है, क्योंकि इनकी दो दृष्टियां और हैं जो कि आपके एक चतुर्थ भाव पे पड़ रही है और एक सप्तम भाव पे पड़ रही है। तो जो भी आपका अर्थ जाएगा आपके पति या पत्नी के ऊपर जा सकता है, आपके खुद के घर के ऊपर जा सकता है, आपके मकान के ऊपर जा सकता है। तो ऐसी संभावना बन सकती है कि इस पीरियड में आप अपनी ज़मीन या मकान के ऊपर कुछ खर्च करें। हो सकता है कि पुराने मकान की रिपेयरिंग आपको कराना पड़ जाए या नए प्रॉपर्टी खरीदने की भी चांसेस आ सकती हैं। पत्नी के ऊपर आपका खर्च हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आप पत्नी के लिए महंगे गहने खरीद लें।
तो इस तरह की कुछ स्थिति आपके साथ हो सकती है। लेकिन इतना सत्य है कि यदि अगर सबसे ज़्यादा आपको कुछ प्राप्त होगा तो वह भाग्य से रिलेटेड प्राप्त होगा। जो भी आपका काम फंस गया था, नहीं हो पा रहा था, भाग्य आपका कहीं अगर साथ नहीं दे रहा था, तो अब आपके भाग्य के बंद दरवाजे खुलने वाले हैं। निश्चित ही उसका आपको बेनिफिट मिलेगा। कैरियर की दृष्टि से यह समय बहुत अनुकूल रहने वाला है। लेकिन हाँ, आप अपनी स्टेमिना को थोड़ा सा बनाए रखें, क्योंकि काम का ओवरलोड आपके ऊपर आने वाला है। यदि आप आठ घंटा काम करते थे तो हो सकता है कि अब आपको बारह घंटा काम करने पड़े। यदि आप कोई महिला हैं, दो लोगों के लिए यदि आप खाना बनाती थी तो हो सकता है कि इस पूरे 140 दिन आपको चार लोगों के लिए खाना बनाना पड़े। तो खैर, काम से तो आप भागने वाले नहीं हैं, इसलिए कि आपकी राशि वृष है, आप मेहनती हैं, खूब मेहनत करते हैं। भले जितना आप मेहनत करते हैं उसका सुख आपको नहीं मिलता है, आपके परिवार वालों को मिलता है। तो मित्रों, कुछ इस तरह का रहने वाला है आपका ये शनि का वक्री काल। यदि मेरे वीडियो का कंटेंट अच्छा लगे तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching. नमस्कार।